हैं वो लोग जो अंदर से तूट जाते हैं। जिन्दकी को इतनी सस्ती मत बनाओ कि दो कोडी के लोग खेल कर चले जाएं। मैं चांगता हूँ कि मैं कुछ तो हूँ क्योंकि वो कोई भी चीज बेकार नहीं बनाता। परक्ता रहा उम्र भर ताकत दवाओं की दंग रह गया देखकर ताकत दवाओं की। रभू कहते हैं तू सोने से पहले सब को माफ कर मैं उठने से पहले तुझे माफ कर दूँगा। अकेली रहना अच्छा है बजाय उनके साथ रहने के जिने तुमारी कद्र नहीं। जिन्दगी एक ऐसी किताब है जिसके हजारों पन्ने अभी तक आपने नहीं पड़े हैं। किसी ने क्या खूब लिखा है मैं पसंद तो बहुत हूँ सबको पर जब उनको मेरी जरुरत होती है तब कभी मैं अपने हाथों की लकीरों में ना उलजा क्योंकि मुझे पता था कि किस्मत का लिखा भी पदला जा सकता है। दर दर भटक रही थी पर दर नहीं मिला। उस मा के चार बेटे हैं पर रहने को घर नहीं मिला। जिंदगी जीने के दो तरीके हैं। एक तो जो पसंद है उसे हासल करो और दूसरा जो हासल है उसे तुम पसंद करना सीख लो। चीजों की कीमत मिलने से पहले होती है और इनसान की कीमत खोने की बाद चाहे कसूर किसी का भी हो लेकिन रिष्टे में आशू हमेशा बेकसूर के ही बहते हैं कोई भरोसा तोड़े तो उसका भी धन्यावात करे वह हमें सिखाते हैं कि भरोसा बहुत सोच समझ करना चाहिए तुम्हारे दिल की चुबन भी जरूर कम होगी किसी के पाउं से काटा निकाल कर तो देखो जिसके पास उमीद है वह लाख बार हार के भी नहीं हारता विजिता वो नहीं बनते जो कभी असफल नहीं हुए हैं बलकी वो बनते हैं जो कभी भी हार नहीं मानते